Friends welcome to my channel. आज हम सोल्व करेंगे previous year question quadratic equation की। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए, इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। देखो, कुछ चीज़ें होती हैं लाइक इसकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती क्या है, तो जो भी हमारी इक्वेशंस होती है जब उसकी पावर टू होती है तो हम उसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोल देते हैं। जब पावर वन होती है तो उसे लीनियर इक्वेशन बोल देते हैं। जब पावर थ्री होती है तो क्यूबिक इक्वेशन बोल देते हैं। यही कॉन्सेप्ट होती है, ठीक है। तो देखो, सबसे पहला हमें क्वेश्चन दिया गया है कि हमारे पास क्या होता है, इन क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करते टाइम हमें दो इक्वेशंस दी गई होंगी, एक एक्स की फॉर्म में एक वाई की फॉर्म में, या कुछ भी हो सकते हैं वेरिएबल, मतलब दो वेरिएबल होंगे हमारे पास एंड मोस्ट ऑफ आपको एक्स और वाई ही मिलता है। और हमें उनके बीच में रिलेशन बताना होता है कि भाई या तो उनके बीच में कोई रिलेशन नहीं है, या एक्स बड़ा है वाई से, या एक्स छोटा है वाई से, या एक्स बड़ा और बराबर है वाई के, एक्स छोटा और बराबर है वाई के। तो देखो, पहली इक्वेशन हमारी एक्स स्क्वेयर हमारा है दो सौ छप्पन के बराबर, ये हमें दे रखा था। तो जब हम स्क्वेयर को उधर लेके जाते हैं तो क्या हो जाता है, रूट हो जाता है। तो दो सौ छप्पन का रूट क्या होगा, तो जब इधर से आप इधर की साइड जब रूट करते हो तो बाहर प्लस और माइनस दोनों आता है। तो सोलह का जो स्क्वेयर होता है वो दो सौ छप्पन होता है, तो दो सौ छप्पन का रूट क्या होगा, सोलह, ठीक है। ऐसे ही हमारे पास एक ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी है, y square minus seventeen y plus sixteen. तो क्या होता है कि इनको सोल्व करते टाइम हमें ऐसे फैक्टर बनाने होते हैं कि जिसको हम मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास सिक्सटीन आए एंड उसको जोड़े घटाएं तो माइनस का सत्रह आए। तो हमने देखा कि अगर हम सोलह की एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो सोलह ही आएगा प्लस का, ठीक है। और जब हम सोलह में एक जोड़ेंगे तो सत्रह आएगा। अब आप सोच रहे होगे तो माइनस का सत्रह है लेकिन ये प्लस का, देखो क्या होता है कि फैक्टर तो हमारे यही बन रहे हैं, माइनस सोलह और माइनस वन, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करते टाइम साइन का मतलब जो भी हमारे नंबर्स होते हैं, जो भी फैक्टर्स होते हैं, उनके साइन हम बदल देते हैं। इसीलिए हमने साइन कर दिया प्लस सोलह एंड वन। तो हमारे पास क्या क्या आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई थी हमारे पास प्लस का सोलह माइनस का सोलह, वाई की वैल्यू आ गई थी हमारे पास सोलह और वन। तो जब हम कंपेयर कर रहे हैं तो देखो ठीक है, सोलह सोलह के बराबर सोलह वन से बड़े, लेकिन यहाँ पे माइनस सोलह छोटा है, तो इसीलिए हमारा क्या हो जाएगा, ये सी एन डी हो जाएगा। मतलब हम रिलेशन नहीं पता, एक बार ये इससे बड़ा है, ठीक है, वन से, और एक बार ये जो वन है ये माइनस सिक्सटीन से बड़ा है, तो इसीलिए क्या हो जाएगा, ये हमारा सी एन डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दे रखा है, दो इक्वेशंस हैं, एक है x square plus twenty x plus hundred. तो हमने क्या किया, हंड्रेड की वन है यहाँ पे, इससे मल्टीप्लाई हंड्रेड है। अब हंड्रेड के ऐसे फैक्टर बनाने हैं कि मल्टीप्लाई करें तो हंड्रेड आए एंड जोड़े तो ट्वेंटी आए। तो टेन की टेन से करेंगे तो हंड्रेड ही आएगा मल्टीप्लाई करने, और टेन को टेन जोड़ेंगे तो ट्वेंटी आएगा। और लेकिन आप एक चीज़ देख रहे होगे कि यहाँ पे क्या आ रहा है हमारे पास, मतलब साइन हमारे हमने बदल दी क्योंकि जोड़ रहे हैं। देखो हमने फैक्टर बनाए थे दस और दस, ठीक है, मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो वही हंड्रेड आ रहा है, लेकिन हमें क्या करना होता है, साइन बदलना होता है, इसीलिए ये क्या हो गया minus ten minus ten. Next ऐसे इसके फैक्टर की तीस के ऐसे फैक्टर बनाने हैं कि मल्टीप्लाई करो तो थर्टी और जोड़े तो तेरह आए, तो दस और तीन की दस तिया तीस और दस और तीन तेरह, और साइन हम इनके बदल देंगे। देखो ये क्वेश्चन तो ऐसे आप कर लेते हो। एक देखो एक तरीका और होता है सोल्व करने का, कोई माइनस बी Plus minus b square minus four a c upon में टू ए। एक ये तरीका होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करने का, अगर आपसे फैक्टर नहीं बन रहे हैं, आप उनको सोल्व नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। A x square plus b x minus c is equal to zero. तो यहाँ पे ये जो वैल्यू होती है ये बी की होती है, मतलब एक्स के साथ जो वैल्यू होती है वो हमारी बी की होती है, ये हमारा सी होता है, और ए क्या होता है, एक्स स्क्वायर के साथ जो वैल्यू होती है वो हमारी ए होती है। इन वैल्यूज़ को पुट करके आप इसकी हेल्प से भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व कर सकते हो। बट जैसे कॉम्पिटिटिव टेस्ट वगैरह की बात करते हैं, जो एग्ज़ाम हम देते हैं वहाँ पे हमारे पास इतना टाइम नहीं होता है, तो वहाँ पे हमें शॉर्टकट टेक्निक्स का पता होना ज़रूरी है। देखो नेक्स्ट है four x square minus eight x minus five. तो हमने क्या किया, पहले फाइव की मल्टीप्लाई की फोर से, तो क्या आ रहा है हमारे पास ट्वेंटी आ रहा है। अब इस ट्वेंटी के ऐसे फैक्टर बनाने हैं कि मल्टीप्लाई करें तो ट्वेंटी आए एंड जोड़े तो माइनस का आठ आए। तो क्या देखा हमने बना दिया दस दूनी बीस, दस और दो, तो हमने प्लस का दस लिया माइनस का दो। वैसे तो हमने फैक्टर लिए थे माइनस का टेन और प्लस का टू, तभी तो माइनस का एट आएगा, लेकिन हमने साइन बदल दिया तो प्लस का टेन हो गया और माइनस का टू हो गया। और जो भी एक्स स्क्वायर के साथ हमारे पास कॉन्सोनेंट होता है उससे हम इसको डिवाइड करेंगे, तो हमारे पास एक्स स्क्वायर के साथ वैल्यू थी फोर की, तो उससे हमने इसे डिवाइड कर दिया, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास ये आ गई। ऐसे ही हमें दूसरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखी थी two y square minus eleven y plus fourteen is equal to zero. तो फोर्टीन की टू से मल्टीप्लाई किया है ट्वेंटी एट। अब ट्वेंटी एट के ऐसे फैक्टर बनाने हैं कि जोड़े तो माइनस का इलेवन आए और मल्टीप्लाई करें तो ट्वेंटी एट आए, तो सात चौक अट्ठाईस, सात और चार ग्यारह और सात चौक अट्ठाईस, तो हमारे पास है ना मल्टीपल अट्ठाईस भी आ रहा है और दोनों को जोड़ रहे तो ग्यारह भी आ रहा है। अब माइनस का सेवन लिया था, माइनस का फोर लिया था, दोनों के साइन बदल देंगे तो एक प्लस का सेवन हो गया, प्लस का फोर हो गया, ठीक है। तो इससे क्या होगा, दो से डिवाइड कर देंगे, हमारे पास y की वैल्यू ये आ गई। अब हम देख रहे हैं कि देखो माइनस से तो हमारा ये बड़ा है, ले मतलब माइनस वन बाई टू से हमारे ये दोनों बड़े हैं, क्योंकि ये तो माइनस में है प्लस में है, ठीक है। तो लेकिन हमारे ये जाके तो यहाँ पे हमारा जो रिलेशन है वो डिफाइन नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा आंसर सी एन डी हो जाएगा, क्योंकि एक वैल्यू तो हमारी ढाई है, तो ये दो से बड़ी है ढाई, लेकिन है ना दो हमारा इस माइनस की वैल्यू से तो बड़ा है ना, क्योंकि नेगेटिव पॉजिटिव मतलब नेगेटिव छोटा होता है और पॉजिटिव हमारा बड़ा होता है, तो सी एन डी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है fourth C x six x square plus five x plus one is equal to zero. तो छः की वन से की तो छः आया, तो छः के ऐसे फैक्टर बनाने की मल्टीप्लाई करें तो छः ही आए और जोड़े तो पाँच, तो तीन दूनी छः, तो तीन और दो हमारे फैक्टर हो गए, सिक्स से डिवाइड कर दिया तो ये हमारे दो आ गए। नेक्स्ट है हमारे पास equation twenty y square plus nine y plus one is equal to zero. तो यहाँ पे हमने क्या किया, ट्वेंटी की वन से मल्टीप्लाई की ट्वेंटी आया, ट्वेंटी तो हमें ऐसे फैक्टर बनाने की मल्टीप्लाई करें ट्वेंटी आए और जोड़े तो नाइन आए, तो पाँच चौक बीस और पाँच और चार नौ, ठीक है। तो प्लस का है तो मतलब वैसे हमने इसके साइन चेंज कर दिया तो माइनस फाइव माइनस का फोर, ट्वेंटी से डिवाइड कर दिया तो ये हमारे फैक्टर आ गए, इनको हमने कंपेयर किया तो हमें क्या मिला कि एक्स छोटा है वाई से, ठीक है। मतलब हर एक एक को, जैसे पहले एक को हमने कंपेयर करेंगे दोनों से, फिर दूसरे को कंपेयर करेंगे दोनों से, ऐसे कंपेयर किया जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास फाइव का उसमें हमें दे रखा है two x square minus nine x plus nine is equal to zero. तो नाइन की टू से की एटीन, एटीन कैसे फैक्टर बनाने के जोड़े तो माइनस का नाइन एंड मल्टीप्लाई करते तो एटीन, तो छः नंबर छः तीन अट्ठारह, तो एटीन तो आ गए ना, अठारह आ गए ना, और जोड़ रहे हैं तो भी नौ आ रहे हैं, और फिर ये जो एक्स स्क्वायर के साथ वैल्यू से उससे डिवाइड कर दिया तो हमारे फैक्टर ये आ गए। दूसरी quadratic इक्वेशन है, इसके भी हमने यही किया, बारह बार छिंग बहत्तर, तो बहत्तर कैसे फैक्टर बनाने के वही फैक्टर की है ना मल्टीप्लाई करते तो बहत्तर और जोड़े तो माइनस का सेवनटीन, तो नौ और आठ सौ मतलब नौ और आठ के कर रहे तो सत्रह ही आ रहे हैं, तो ठीक है, यहाँ से ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। दोनों फैक्टर आ गए, इन दोनों कंपेयर कर दिया, हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है सिक्स्थ का, four x square minus seventeen x plus five, पंद्रह चौके साठ, तो साठ कैसे फैक्टर बनाने के मल्टीप्लाई करें तो सिक्सटी आए और जोड़े तो माइनस का सेवनटीन आए, तो पंद्रह बारह पंजू साठ, बारह और पाँच सत्रह, ठीक है, तो ये हमारे फैक्टर बन गए। ऐसे यहाँ पे हमने सोल्व किया इसको, पैंतीस दूनी सत्तर, तो मल्टीप्लाई कर दो सत्तर आए और जोड़े तो माइनस का दस और सात ही होंगे सत्रह और दस सात ही सत्तर, दो से डिवाइड कर दिया, ये फैक्टर आ गया, ये फैक्टर आ गया, दोनों को कंपेयर कर दिया, हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है सेवन का, देखो सेवन में हमें क्या दे रखा है, x is equal to root में पच्चीस, तो जब रूट में पहले से ही दे रहा होता है हमें तो तब नेगेटिव में वैल्यू नहीं आती, सिर्फ पॉजिटिव में बाहर आती है। और क्यूब की जब भी कॉन्सेप्ट होती है तो वो हमेशा ही पॉजिटिव नंबर देता है, तो दोनों बराबर x is equal to y, तो मतलब सी एन डी हमारा आंसर हो जाएगा कि कोई रिलेशन हम नहीं बता सकते, या तो बराबर है या कोई रिलेशन हम नहीं बता सकते। Next x square plus two x minus thirty five is equal to zero, तो यहाँ पे थर्टी फाइव है और ये है y square plus fifteen y plus fifty six. देखो एक मतलब ये हमारे पास क्वेश्चन हमें दे रखा है, तो यहाँ पे हमने पैंतीस के ऐसे फैक्टर बनाने कि मल्टीप्लाई करते तो पैंतीस और जोड़े तो दो, तो पाँच सात पैंतीस, तो हमने क्या किया ये माइनस का सेवन, मतलब वैसे हमारे फैक्टर तो बने थे माइनस फाइव प्लस सेवन, तभी तो प्लस का टू आएगा, लेकिन क्या किया हमें साइन बदलना थी, ये प्लस का हो गया ये माइनस का हो गया, तो प्लस फाइव माइनस सेवन हमारे फैक्टर बन गए। ऐसे ये सात आठ छप्पन और आठ और सात पंद्रह, ठीक है, तो ये फैक्टर बन गए, इन दोनों को हमने कंपेयर किया, हमारा आंसर आ गया। नेक्स्ट है नाइन्थ का, तो यहाँ पे x square is equal to eighty one है तो प्लस माइनस नाइन आ जाएगा, और यहाँ पे y square is equal to six plus minus eight आ जाएगा, तो दोनों साइड प्लस माइनस दोनों है तो कोई रिलेशन हम बता नहीं सकते। एक बार नाइन बड़ा होगा एट से, लेकिन एक बार एट बड़ा होगा माइनस नाइन से। नेक्स्ट है seventeen x square minus fourteen x minus eighty three, ये हमें मतलब एटी को उधर ले आएंगे क्योंकि देखो इसने ना एटी इधर दे रखा है, तो उधर लेके जाएंगे तो ये हमारा ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से दो इक्वेशन बनी। अब देखो दोनों के जो को मतलब वैल्यूज़ हैं ये विदाउट वेरिएबल, ये हमारी नेगेटिव है, तो ये क्या होता है सी एन डी, मतलब साइन मेथड से सोल्व करने का कॉन्सेप्ट ये कहते हैं कि जब दोनों जो भी हमारे वैल्यूज़ है सी वाली जिसमें कोई भी नंबर हमें असाइन नहीं किया गया है वो नेगेटिव होती है, तो हमारा आंसर क्या होता है सी एन डी, ठीक है। कई बार ये ऐसा क्वेश्चन मोस्ट ऑफ टाइम मिल ही जाता है, अगर टाइम नहीं है तो हम वहाँ पे इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर सकते हैं।
इलेवन के क्वेश्चन में x square plus four x minus forty five is equal to zero तो क्या हो जाएगा? नौ पंजू पैंतालीस, ठीक है? कि भाई फैक्टर किए हमने फोर्टी फाइव के ऐसे किए ना, उनको मल्टीप्लाई कर फोर्टी फाइव आए और जोड़े तो फोर आए तो नाइन और फाइव कर रहे हैं तो फोर ही आ रहा है, लेकिन माइनस का आ रहा है इस कॉन्सेप्ट क्यों क्यों? क्योंकि हमने साइन को बदला है, हमने फैक्टर बनाए थे प्लस का नाइन माइनस का फाइव, लेकिन साइन बदल दिए तो ये नाइन नेगेटिव का हो गया और ये पॉजिटिव हो गया। अगला है y square minus thirteen y plus forty तो पाँच आठ चौथे आठ पंजू चालीस चालीस बन गया और दोनों को जोड़ रहे तो भी तेरह आ रहा है। तो हमने क्या किया, वही साइन बदला है मतलब हमने लिया था माइनस का फाइव माइनस का एट, लेकिन हमने साइन बदल दिया तो ये प्लस का फाइव ये प्लस का एट हो गया। तो यहाँ से हमारे पास दोनों फैक्टर आ गए, देन हम कंपेयर करेंगे तो फाइव इससे बड़ा इससे बड़ा, एट इससे बड़ा इससे बड़ा, तो x less than equal to y, क्योंकि फाइव दोनों बराबर भी तो है। नेक्स्ट है ट्वेल्व का x square minus eight x plus fifteen, तो इसके फैक्टर पाँच तीन पंद्रह और पाँच और तीन आठ, ठीक है, और पाँच दूनी दस, दस के ऐसे फैक्टर की जोड़े तो सात और मल्टीप्लाई तो टेन, तो पाँच और दो सात और पाँच दूनी दस, और फिर कॉन्सोनेंट इससे डिवाइड कर देंगे तो यहाँ पे ये फैक्टर यहाँ पे ये, दोनों को कंपेयर किया तो एक्स बड़ा हो गया वाई से, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टीन का, तो यहाँ पे है two x square plus x minus twenty eight is equal to zero, तो एक्स क्या हो गया हमारे यहाँ पे सेवन, मतलब एक्स फैक्टर हमने बनाने थे कि अट्ठाईस दूनी छप्पन, ठीक है, छप्पन मतलब ऐसे फैक्टर बनाने के मल्टीप्लाई तो छप्पन और जोड़े तो मतलब एक ही आए, ठीक है, तो आठ सात तो छप्पन और आठ और सात का जो डिफरेंस होता है वो वन ही होता है, तो हमने इसको तो माइनस लिया था इसको प्लस, लेकिन साइन चेंज हुए तो ये प्लस का हो गया और ये माइनस का हो गया, ठीक है, और दो से डिवाइड कर देंगे, ये हमारे पास फैक्टर आ गए। दूसरा two y square minus third twenty three y plus fifty six is equal to zero, छप्पन की इससे हमने मल्टीप्लाई की, अब हमें इसके ऐसे फैक्टर बनाने कि मल्टीप्लाई करें तो ये आए एंड जोड़े घटाए तो माइनस का तेईस आए, तो सोलह और सात हमारे ऐसे फैक्टर बन गए। देखो क्या होता है कि फैक्टर बनाते टाइम अब तक तो नॉर्मल फैक्टर आ रहे थे तो भाई जल्दी से हमें याद भी हो रहे थे, हम बता भी पाते थे, लेकिन नहीं बने तो क्या करना होता है, आपने एलसीएम कॉन्सेप्ट देखी है ना, एलसीएम मतलब इनका एलसीएम निकालो। देखो दो दूनी चार, दो आठ सोलह, दो एकम दो चौकी आठ, दो सात ही चौदह, सात एकम सात, अब दो एक पहले से भी था हमारे पास, तो हमें ऐसे इनके मल्टीपल चेक करने हैं कि वो हमारा ना जोड़े तो हमारा तेईस में ही जाए। तो हम देख लेते हैं, जैसे भाई दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह और सात, तो देखो सोलह और सात करें तो तेईस आ रहा है, तो मतलब उल्टा सुल्टा मल्टीप्लाई करके चेक करना है आपको, ठीक है। इससे हमारे सारे हमें मतलब जो भी पार्ट बनते हैं वो हमें पता चल जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे ये वाला इक्वेशन दे रखी है और ये वाले दे रखी है, तो हमने देखो साठ कैसे फैक्टर बनाए तो यहाँ पे क्या होगा, तो साठ दूनी मतलब एक सौ बीस हो रहा है, क्योंकि सिक्सटी की मल्टीप्लाई करें ना टू से, तो एक सौ बीस कैसे फैक्टर बनाने की मल्टीप्लाई एक सौ बीस और माइनस का सेवन आए, तो पंद्रह अट्ठा एक सौ बीस, तो और पंद्रह में से आठ जा रहा है तो सेवन भी आ रहा है, ठीक है। तो ये हमारे फैक्टर हुए, दो से डिवाइड कर दिया। ऐसे ही इसको सोल्व किया, चार तीन बारह, तो बारह और एक तेरह, क्योंकि बारह एकम बारह, लेकिन बारह और एक को जोड़ेंगे तो तेरह भी आएगा, और तीन से डिवाइड कर दिया तो ये फैक्टर आ गया, इन दोनों को कंपेयर करेंगे हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है देखो आपको है ना स्टेप्स में कंफ्यूजन होता है, एक बार मैं स्टेप्स बता ही देती हूँ आपको। क्या होता है कि जैसे हमारे पास कोई भी जैसे ये है two x square minus three x plus one is equal to zero. सबसे पहले कॉन्सेप्ट होती है कि हमें इसकी और इसकी मल्टीप्लाई करनी है, टू आ गया। अब हमें क्या करना होता है, जो भी वैल्यू आती है मल्टीप्लाई करने के बाद उसके हमें ऐसे फैक्टर बनाने होते हैं कि मल्टीप्लाई करने पर तो वही नंबर आए, लेकिन जोड़ने घटाने पर हमारे बीच का नंबर आए, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे दो और एक ही करेंगे तभी तो आएगा। अब माइनस का तीन बन रहा है ना, दोनों को जोड़ रहे हैं, लेकिन हमें क्या होता है साइन चेंज करना होता है, ये तीसरे स्टेप होती है। साइन चेंज करने के बाद एक्स स्क्वायर के साथ जो वैल्यू होती है उससे इसे डिवाइड करना होता है, हमारे फैक्टर आ जाते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फिफ्टीन का। फिफ्टीन में हमें क्या दे रखा है, x square minus seventeen x minus eighty four is equal to zero, y square plus four y minus का एक सौ सत्रह is equal to zero. अब देखो दोनों माइनस के है ना, विदाउट वेरिएबल वाले हमारे नंबर, तो ये हमारे क्या हो जाएगी वैल्यू, मतलब जो हमारा आंसर होगा वो सी एंड डी होगा। मैंने यहाँ पे वैसे फैक्टर निकाले थे, लेकिन फैक्टर निकालने की इसमें ज़रूरत नहीं होती है। X square is equal to nine का स्क्वेयर, तो एक्स स्क्वेयर एटी वन, मतलब नाइन का स्क्वेयर करें तो एटी वन, तो एक्स स्क्वेयर करें तो प्लस माइनस नाइन, और ये वाई माइनस एट का स्क्वेयर है, तो यहाँ पे देखो हमने क्या किया, y minus eight is equal to root nine, तो y minus eight is equal to plus minus three, तो एक बार इलेवन आएगा एक फाइव आएगा, तो इसका आंसर हमारा होगा सी एंड डी। लेकिन ना बुक में थोड़ा अलग दे रखा है, इन माई कॉन्सेप्ट तो यही होना चाहिए। एंड भाई आप कमेंट कर सकते हो अगर बाई मिस्टेक कुछ हुआ हो तो, मुझे तो यही लग रहा है। सेवनटीन में two x square minus three x plus one is equal to zero, तो दो की एक से करी तो दो, और तो ये हमने अभी सोल्व किया था, तो फैक्टर हमारे ये बन गए। ऐसे ही नेक्स्ट हमारे पास इक्वेशन थी तीन दूनी छः, तो तीन और दो पाँच और तीन दूनी छः, तो हमारे फैक्टर हो गए तीन और दो, और दो से डिवाइड कर दिया, कंपेयर कर लेंगे। नेक्स्ट है एक्स स्क्वेयर प्लस इक्कीस एक्स प्लस एक सौ दस इज इक्वल टू में जीरो, ठीक है। तो ये क्या होगा, एक सौ दस के ऐसे फैक्टर की जोड़े तो इक्कीस आए और मल्टीप्लाई एक सौ दस तो ग्यारह और दस, एक सौ दस और ग्यारह और दस को जोड़ेंगे तो इक्कीस एक्स भी आ जाएगा, ठीक है। तो ग्यारह और दस क्या हो जाएगा इक्कीस। Y square plus seventeen y plus seventy two, तो नौ सात नौ अठा बहत्तर, नौ और आठ सत्रह भी होते हैं, तो मतलब हमें फैक्टर बनाने थे, साइन चेंज हो गए, देन कंपेयर कर रहे हैं तो हमारे पास क्या आ रहा है, ये बढ़ा रहा है इससे, क्योंकि माइनस में जो जितनी छोटी वैल्यू होती है वो उतनी ही बड़ी मानी जाती है। X square is equal to four, तो एक्स स्क्वायर प्लस माइनस टू, इसको हमें सोल्व किया आठ, तो चार दूनी आठ, फैक्टर हमारे बन गए दो। कंपेयर करें तो ये हमारा बराबर और आ, मतलब छोटा आ रहा है वाई से, तो x is less than is equal to y. Next है इसके भी हमने फैक्टर बनाए x square plus nine x minus twenty two, तो ग्यारह दूनी बाईस हो गए ना, तो माइनस का ग्यारह प्लस का दो, वैसे फैक्टर बनाए थे हमने प्लस का ग्यारह माइनस का दो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इससे हम भाई कर करेंगे तो देखो माइनस मतलब हम जो घटा रहे हैं माइनस दो को ग्यारह से तो प्लस का नौ भी आ रहा है, लेकिन क्या होता है साइन बदलना होता है, ये माइनस का हो जाएगा प्लस का हो जाएगा, तो माइनस का ग्यारह प्लस का दो हमारे फैक्टर आए। ऐसे हमने इसके छः दूनी बारह तो चार तीन बारह और दो से डिवाइड कर दिया, दो फैक्टर आ गए, इनको हमें कंपेयर करना है।
नेक्स्ट है ट्वेंटी वन का six x square plus five x plus one, ये था छः कम छः तो तीन दूनी छः और तीन और दो पाँच, ठीक है, और छः से डिवाइड कर दिया ऐसे ये। तो यहाँ पे है कि पंद्रह y square plus eleven y two, तो पंद्रह दूनी तीस, तो छः पाँच होती छः और पाँच ग्यारह भी होते हैं, तो फैक्टर बन गया पंद्रह डिवाइड। लेकिन ये बहुत बड़ा हो जाता है जब वैल्यू यहाँ पे बहुत बड़ी हो, तो हम क्या कर सकते हैं, हम रिवर्स में मल्टीप्लाई कर सकते हैं इसके कॉन्सेंट, मतलब इसके साथ जो वैल्यू होती है उसकी हम इससे के फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दें और इसके साथ जो वैल्यू होती है उसके इससे। तो हमने क्या किया, पंद्रह की तो इसके फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया और छः के इससे, फिर हम इनको कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमने इसको सोल्व किया, बीस पाँच चौक बीस और यहाँ पे आठ सात छप्पन, तो आठ और सात पंद्रह भी होते हैं, तो यहाँ से आठ से डिवाइड कर दिया और फिर हम इसको कंपेयर कर सकते हैं। दूसरा ये ना साइन मेथड से भी हो रहा है। देखो क्या होता है कि साइन मेथड में कई बार क्या होता है कि अगर तीन साइन प्लस के हैं हमारे और एक इधर हमारा नेगेटिव का है, तो जो नेगेटिव में होता है वो बड़ा होता है, मतलब एक्स लेस देन वाई होगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे एक साइन माइनस का और ये तीनों प्लस के, तो यहाँ पे एक्स बड़ा होगा वाई से, ठीक है। साइन मेथड से आप कर सकते हो, यहाँ पे फैक्टर निकालने की इतनी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। X square plus thirteen x plus forty is equal to zero, तो यहाँ पे होगा पाँच अठा चालीस, ठीक है, और आठ और पाँच तेरह भी होते हैं, तो ये हमारे फैक्टर हो गया। ऐसे ही पाँच दूनी दस और पाँच और दो सात, ठीक है, तो ये फैक्टर हो गया, देन हम कंपेयर कर सकते हैं। तेरह सत्ते इक्यावन में और तेरह और सात बीस, ऐसे ही तिरसठ नौ सत्ता तिरसठ, मतलब ये तो अभी नॉर्मल ही चल रहा है। और साइन मेथड से भी कर सकते हैं, ये तीन प्लस मेरी माइनस में तो एक्स बड़ा होगा वाई से। फैक्टर ज़रूरी नहीं होता कई जगह पे, तो मतलब यहाँ पे है तो बारह, तो चार तीन बारह और चार में से तीन घटाए तो एक भी आएगा, ठीक है, तो ये फैक्टर हो गया। ये छः तो पाँच, तीन दूनी छः और तीन और दो पाँच, तो हम इसको कंपेयर कर लेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास ट्वेंटी सेवन का, ये क्वेश्चन थोड़े अच्छे हैं जो क्वांटिटी बेस्ड क्वेश्चन है। देखो यहाँ पे हमें दे रखा है profit and on selling an article at R S चार सौ पचास, कि हमारा एस पी था चार सौ पचास, प्रॉफिट था बीस परसेंट, मतलब जो चार सौ पचास है वो हमारे एक सौ बीस की वैल्यू थी और हमें सी पी बताना है, सी पी क्या होगा, हंड्रेड होगा, तो हमने मल्टी तीन सौ पचहत्तर, सी पी आ गया, एस पी आ गया, और इसने पूछा प्रॉफिट कितना कमाया, तो दोनों का डिफरेंस कितना है, पिचहत्तर रुपये, तो प्रॉफिट पता चल गया सेवेंटी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉस्ट प्राइस है आर्टिकल का जो बेचा गया था चौरासी में, मतलब एस पी हमें चौरासी दे रखा है और प्रॉफिट हमें बीस परसेंट बता रखा है, तो सी पी बताना है, तो सी पी क्या होगा, देखो एस पी हमारा चौरासी है लेकिन हमारा एस पी तो एक सौ बीस है, क्यों, क्योंकि बीस परसेंट प्रॉफिट, तो अगर सी पी सौ था तो एस पी एक सौ बीस था, लेकिन ये तो कह रहा है एस पी चौरासी है तो एक सौ चौरासी को एक सौ बीस से मल्टीप्लाई कर दिया, सी पी की वैल्यू निकालनी है हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया, फिर काट देंगे यहाँ से हमारा आंसर आ गया सत्तर, तो पिचहत्तर बड़ा है सत्तर से, तो क्वान्टिटी वन बड़ी है क्वान्टिटी टू से। नेक्स्ट है ट्वेंटी एट का, कहता है कि एक विलेज में ना सिक्सटी परसेंट मेल हैं, तो हमने सिक्सटी एक्स मान लिए, और लेस्ट फीमेल है मतलब फोर्टी एक्स हमने फीमेल मान ली। अब कहता है कि जो भी मेल है उसमें तीस परसेंट है ना टोटल मेल का वो इलिटरेट है, तो साठ का तीस परसेंट मतलब अठारह एक्स इलिटरेट है। ऐसे जितनी भी फीमेल है उसमें पच्चीस परसेंट इलिटरेट है, तो इसका दस एक्स हमारे इलिटरेट है। अब कहता है कि इलिटरेट मेल है ग्यारह सौ बावन, मतलब अठारह एक्स की वैल्यू ग्यारह सौ बावन है, यहाँ से सॉरी अठारह है ये, तो इससे हमने सोल्व किया तो क्या आ गया, चौंसठ आ गई एक्स की वैल्यू। अब चौंसठ आ गई तो हमारे पास सारी वैल्यूज आ जाएंगी। इसने हमें लीटरेट फीमेल पूछी है तो लीटरेट कितनी होगी, दस एक्स अगर इलिटरेट है टोटल में से घटाएंगे तो तीस एक्स इलिटरेट होंगे, तो तीस के साथ एक्स की मल्टीप्लाई मतलब चौंसठ की मल्टीप्लाई कर देंगे, उन्नीस सौ बीस आ गया। और दूसरी वैल्यू हमें उन्नीस सौ चालीस दे रखी है तो उन्नीस सौ चालीस बड़ा है, उन्नीस सौ बीस छोटा है, तो क्वांटिटी वन छोटी है क्वांटिटी टू से। नेक्स्ट है, एक आदमी इन्वेस्ट करता है पी रुपए बारह परसेंट की रेट पर दो सालों के लिए, ठीक है, ये दे रखा हमें। अब कहते क्वांटिटी वन कहता है कि अगर एंड में दूसरे साल के उसे बारह सौ इंटरेस्ट मिलता है, मतलब दोनों सालों का टोटल इंटरेस्ट उसे बारह सौ मिला, तो कहता है कि पी की वैल्यू तो हमारा सिंपल होता है, जो एस आई होता है उसका फॉर्मूला होता है principal multiply rate multiply time upon में हंड्रेड लगा दिया, इस बारह सौ की इक्वल किया तो यहाँ पे प्रिंसिपल की वैल्यू आ गई पाँच हज़ार, दूसरी वैल्यू हमें दे रखी है छः हज़ार, तो हमारा पहली क्वांटिटी छोटी हो जाएगी क्वांटिटी टू से। नेक्स्ट है thirty, ploughing cost of a rectangular field, मतलब एक जो आयत है उसको जोतने की को, जोतना मतलब पूरे एरिया को जोतना होता है, ठीक है, तो कहता है कि वो दो सौ अट्ठासी रुपये है तीन रुपये पर स्क्वायर मीटर के हिसाब से, ठीक है। तो देखो ये हमें दो सौ अट्ठासी क्या होता है कि जो भी एरिया होता है multiply per square metre cost is equal to total cost होती है, तो टोटल कॉस्ट हमें दे रखी है, अगर पर स्क्वायर की कॉस्ट से डिवाइड कर देंगे तो हमें एरिया मिल जाएगा, तो एरिया आ गया हमारा नाइन्टी सिक्स। अब इसने बोल दिया कि जो लेंथ है वो चार मीटर ज़्यादा है विड्थ है, तो विड्थ अगर एक्स है तो लेंथ एक्स प्लस फोर होगी, दोनों के मल्टीप्लाई की नाइन्टी सिक्स के बराबर आ गया। यहाँ से सोल्व किया तो एक्स की वैल्यू हमारी आ रही है एट, क्योंकि नेगेटिव तो एरिया होगा नहीं ना लेंथ वगैरह, तो एक्स आ गई हमारी एट। देन इसने पूछा हमसे क्या लेंथ क्या होगी रेक्टेंगुलर फिगर आठ चार बारह, और हमें दूसरी वैल्यू भी बारह दे रखी है, तो क्या हो गया एक्स मतलब quantity one is equal to quantity two. Next है जो सम है प्रेजेंट एजेस का, शिवम एंड प्रशांत को थर्टी टू और शिवम है ना प्रशांत से आठ मतलब ज़्यादा है तो एज में, तो एक बार जोड़ दे रखा है, कर डिफरेंस दे रखा है, यहाँ से शिवम की भी एज का आ जाएगा और प्रशांत की भी, कैसे इलिमिनेशन मेथड का यूज़ करके, ठीक है, दोनों को जोड़ देंगे तो प्रशांत की प्रशांत से कट जाएगा, टू टाइम्स, और शिवम फोर्टी था तो शिवम की एज आगे दो से डिवाइड करने पर बीस और प्रशांत की बारह पुट करने के बाद, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टी टू का, तो थर्टी टू में हमें क्या दे रखा है, कहता है कि x square minus forty x plus forty five is equal to zero और y square minus eighteen eighteen y plus seventy two is equal to zero. देखो नौ चौक छत्तीस, नौ पंजू पैंतीस, नौ और पाँच चौदह, फैक्टर आ गए बहत्तर, नौ सात नौ आठ बहत्तर, नहीं भाई अठारह करना है तो बारह छिंग बहत्तर, हाँ बारह छिंग बहत्तर और बारह आठ छः अठारह, दोनों फैक्टर आ गए। लेकिन देखो ये क्या है हमारे, ये नौ बड़ा है छः से, लेकिन नौ छोटा है बारह से, तो एक बार एक छोटा है एक बार एक बड़ा है, तो सी एन डी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है थर्टी थ्री का, फिर है x square plus seven x plus बारह, तो तीन चौक बारह और तीन चार और तीन सात, और यहाँ पे पाँच चौक बीस और पाँच और चार नौ, तो यहाँ पे जब हम कंपेयर कर रहे हैं तो ये दोनों ही इससे बड़े भी और चार चार के बराबर भी है, क्योंकि नेगेटिव में जो जितनी छोटे वैल्यू होती है वो उतनी बड़ी होती है। नेक्स्ट है four x square minus seven x plus three, तो चार तीन बारह और चार और तीन सात भी, और सात छिंग बयालीस और सत्रह करेंगे तो चौदह चौदह तीन बयालीस, तो क्या किया हमने चार की इसके फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर दी, सेवन की इसके साथ मल्टीप्लाई कर देन कंपेयर कर दिया।
नेक्स्ट में भी यही है कि जब सेम होते हैं ना, जैसे यहाँ पे, तब मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि दो दो से क्या तो देखो पैंतालीस दुनिया नब्बे तो दस और नौ उन्नीस, और चार दुनिया आठ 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 और एक नौ तो आठ एक आठ, ठीक है तो फैक्टर बना दिए। नेक्स्ट है x square is equal to one forty four और तो यहाँ से x square plus minus twelve y plus twelve का square is equal to zero है तो यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला लगा दिया a square plus b square plus two a b तो वहाँ से हमने सोल्व किया तो हमारे पास दो वैल्यू आ गई देन हमने इसको कंपेयर कर दिया। नेक्स्ट है x square minus thirty x plus forty is equal to zero तो यहाँ पे चालीस, आठ चौपत्ती आठ पंच चालीस और आठ और पाँच तेरह, ठीक है। पंद्रह दूनी तीस छः पाँच तीस और छः और पाँच का डिफरेंस लेंगे तो एक ही आएगा। तो यहाँ से फैक्टर आ गए, इसकी दो से इससे मल्टीप्लाई कर दी, इनको देन हमने कंपेयर कर दिया। नेक्स्ट है five x square plus seventeen x plus six is equal to zero तो यहाँ पे छः पाँच तीस तो कैसे फैक्टर सत्रह आए तो छः पाँच तीस, पंद्रह दूनी तीस और पंद्रह दो सत्रह, ठीक है। और बारह दूनी चौबीस तो आठ तीन चौबीस, आठ और तीन ग्यारह, पाँच की इससे मल्टीप्लाई कर दी, दो की इससे मल्टीप्लाई कर दी देन कंपेयर कर दिया। सेवन एक्स स्क्वायर माइनस इसमें भी देखो सत्तर आना चाहिए और जोड़े तो उन्नीस तो चौदह पाँच सत्तर और चौदह और पाँच उन्नीस, और आठ दिए चौबीस छः चौक चौबीस और छः में और दो का डिफरेंस लेंगे तो दो। देन उनको इधर इसका मल्टीप्लाई इधर इसका मल्टीप्लाई देन कंपेयर कर दिया। तो इससे आगे हम हमारे नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। Thank you.